नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल और ये है सैमसंग गैलेक्सी डिवाइस। दोस्तों, अगर आप अपने सैमसंग के फोन में चार्जिंग इशू फेस कर रहे हो या अगर फ्यूचर में फेस करोगे तो आपको किस तरीके से इसे सोल्व करना है मैं आपको बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप। सबसे पहले जान लेते हैं कि एक्चुअली में इशू क्या है। तो हुआ यूं कि सुबह में मैंने जब अपने फोन को चार्जिंग पे प्लग इन किया तो पहले शो हुआ फास्ट चार्जिंग, उसके बाद शो हुआ Cable Charging. नॉर्मली ऐसा होता नहीं है, कभी भी मैं अपने फोन को जब चार्ज करता हूँ, 25 वोल्ट का चार्जर है ये जो बॉक्स में आपको मिलता है। अगर आपने 25 वोल्ट का चार्जर परचेस किया होगा तो आपको पता होगा सुपर फास्ट चार्जिंग लिखा हुआ आना चाहिए यहाँ पे या लॉक स्क्रीन पे जब आप चार्जिंग करते हो तब। लेकिन मेरे फोन में ऐसा नहीं हुआ था सुबह में। सुबह में फास्ट चार्जिंग और Cable Charging दो ही ऑप्शन शो कर रहे थे या दो ही चीजें यहाँ पे शो कर रहे थे और चार्जिंग काफी स्लो में हो रही थी। तो ऐसे में मैंने कई बार चार्जर को चेंज किया, मेरे पास कई सारे चार्जर हैं, इसके अलावा अलग-अलग स्विच बोर्ड में मैंने ट्राई किया कि एक्चुअली में इशू क्या है और मुझे पता चला कि कई सारे लोग इस इशू को फेस कर रहे हैं। तो फिर आपको इसे सोल्व कैसे करना है, तो मैंने किए तीन स्टेप्स। उसके बाद मेरे फोन में चार्जिंग इशू सोल्व हो गई। नॉर्मली जब भी आप 25 वोल्ट के चार्जर से चार्ज करते हो अपने फोन को तो यहाँ पे लिखा होना चाहिए सुपर फास्ट चार्जिंग। अगर आप 15 वोल्ट के चार्जर से चार्ज करते हो तो लिखा होना चाहिए फास्ट चार्जिंग। लेकिन अगर आप Cable Charging देख रहे हो यहाँ पे, मतलब कि आपके फोन में इश्यू है, आपका फोन काफी स्लोली चार्ज हो रहा है, तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको प्लग इन करना है अपने फोन को चार्जर के साथ, ठीक है। और ऐसे में आपको डायल पैड को ओपन करना है, डायल करना है star hash nine nine zero zero hash. इसके बाद आपको नीचे आना है और ये जो ऑप्शन है बैटरी स्टेट्स रिसेट, इस पे आपको टैप करना है। इसके बाद आपको करना है एग्जिट। इसके बाद आपको जाना है सेटिंग्स में, बैटरी एंड डिवाइस केयर में, बैटरी में, मोर बैटरी सेटिंग्स में, और ये जो ऑप्शन है फास्ट चार्जिंग, आपको इसे ऑफ करके वापस ऑन करना है। फिर आपको देखना है यहाँ पे कि Cable Charging अभी भी शो कर रहा है कि नहीं कर रहा है। अगर नहीं कर रहा है, आपका जो ऑप्शन है सुपर फास्ट चार्जिंग या फास्ट चार्जिंग वापस आ चुका है, तो आपकी इश्यू सोल्व हो चुकी है। लेकिन अगर फिर भी इतना करने के बाद आपके फोन में Cable Charging ही शो कर रहा है तो लास्ट स्टेप आपको करना है, आपको अपने फोन को चार्जर से अनप्लग करना है, चार्जिंग निकाल देना है। इसके बाद आपको अपने फोन को करना है स्विच ऑफ। तो हम करेंगे इसे पावर ऑफ। पावर ऑफ होने के बाद 10 सेकंड वेट करिए। फिर आपको प्लग इन करना है चार्जर को वापस।
और आपको अब मिलेगा ये एनिमेशन। अगर ये एनिमेशन शो करता है मतलब कि आपके फोन में इश्यू सोल्व हो चुकी है। अगर ग्रीन कलर होगा तो इश्यू सोल्व नहीं हुई है, लेकिन अगर ये कलर शो करेगा और यहाँ पे मिलेंगे आपको दो फ्लैश, आप देख पा रहे हो यहाँ पे दो फ्लैश है। अगर एक ही फ्लैश होता है मतलब कि सुपर फास्ट चार्जिंग नहीं है, अगर ये दो फ्लैश है मतलब कि सुपर फास्ट चार्जिंग इनेबल हो चुकी है। तो अब मेरे फोन में जो इशू है सोल्व हो चुका है। इस तरीके से तीन स्टेप्स करके मैंने इस इशू को सोल्व कर लिया है अपने फोन में। अगर मेरे फोन में ये इशू सोल्व हो चुकी है तो आपके फोन में भी ये इशू सोल्व हो जाएगी। बस आपको करने हैं ये तीन स्टेप्स। इसके बाद आप अपने फोन को स्विच ऑन कर सकते हो और स्विच ऑन करने के बाद भी ये जो सुपर फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन है वो आपको शो करेगा लॉक स्क्रीन पे। इसके अलावा नोटिफिकेशन बार पे आपको चेक करना है। तो आप देख पा रहे हो यहाँ पे लिखा हुआ है सुपर फास्ट चार्जिंग। इसके अलावा जब आप अपने फोन को अनलॉक करोगे तो यहाँ पे भी आपको देखने मिलेगा सुपर फास्ट चार्जिंग, आप देख सकते हो। इसके अलावा अब आप अपने चार्जर को अनप्लग करके वापस प्लग इन करोगे तो हमेशा अब सुपर फास्ट चार्जिंग ही शो करेगा। अब केबल चार्जिंग या फास्ट चार्जिंग आपको शो नहीं करेगा। आप देख सकते हो सुपर फास्ट चार्जिंग अभी शो कर रहा है। तो जो इशू थी केबल चार्जिंग वाली अब सोल्व हो चुकी है आपके फोन में। इस तरीके से आप अपने सैमसंग के किसी भी फोन में केबल चार्जिंग की जो इशू है, फास्ट चार्जिंग लगाने के बावजूद आपका फोन काफी स्लोली चार्ज हो रहा है, केबल चार्जिंग शो कर रहा है सुपर फास्ट चार्जिंग के प्लेस पे, तो आप इस तरीके से अपनी इस इशू को सोल्व कर सकते हो। इतना करने के बाद भी अगर आपके फोन में इशू सोल्व नहीं हुई है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो या फिर आप मुझे Instagram पे या ट्विटर पे भी मैसेज कर सकते हो। यह था दोस्तों इस वीडियो में। अगर आपका कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो। आप मुझे Instagram पे या फिर ट्विटर पे भी मैसेज कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।